प्रोफेसर शमीम अहमद साहब, मैं शुरू आपसे इसलिए कर रहा हूँ, मैं शुरू आपसे इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि आप शिक्षक रहे हैं, आपने बच्चों को पढ़ाया है, अब आप आप एक ने एक दूसरी दुनिया देखी थी, आप एक दूसरे तरह के छात्र तो कहना है कि पुरानी चीज़ पुरानी थी, पास्ट इज़ पास्ट.
यस सर
राहुल गांधी को बहुत साल पहले राहुल गांधी ने छोड़ दिया था और वो आध्यात्मिक बात है, मैं उस पर आगे भी आऊँगा। ये जो भारत जोड़ो यात्रा है, क्या इस देश में जो भी अभी कुछ हो रहा है उसको कहीं इससे रोशनी दिखाई दे रही है? शमीम अहमद साहब।
जी जी जी। देखिए, मैं आपसे बता दूँ, जहाँ तक कांग्रेस का मामला है, आप सभी को मालूम है कि कांग्रेस ही मेन जिम्मेदार थी और उसके साथ ही सब लोग मिलके जो मुल्क को आज़ादी दिलाई। और जिस तरह से हम लोग इस तरह का माहौल है कि पंडित जवाहरलाल नेहरू को निगेट कर रहे हैं, उन्हें बुरा भला भी कहने को हम हिचकते नहीं। जो आज मुल्क की पहचान है और जो मुल्क है वो सिर्फ़ पंडित जवाहरलाल नेहरू की ही देन है। जिस वक्त बंटवारा हुआ, जिस वक्त आज़ाद हुआ मुल्क का, क्या था मुल्क? एक जहाज़ था। तो सब जो दिया हुआ है इनके, अब आते हैं हम, चूँकि मेन मुद्दा है हमारे राहुल गांधी जी का। राहुल गांधी जी जो इस वक्त कर रहे हैं, उसकी मिसाल नियर पास में कोई है नहीं। और इन्होंने टू बी वेरी फेयर जो आपका मीडिया था, जो रूलिंग पार्टी थी, उसने उसकी जो इमेज राहुल की जिस तरह से बना दी थी तो जब बार बार आप एक ही चीज़ को सुनते आते हैं तो लोगों का एक जहन ये था कि he is incapable of doing anything सिर्फ़ बोलते हैं, चिल्लाते हैं। लेकिन ये जो यात्रा है, इससे अंदाज़ा हो गया उसकी सोच का, क्या वो चाहता है। और इसमें दो राय नहीं कि जो फैमिली है, पंडित जवाहरलाल नेहरू, गांधी फैमिली, ये कभी कम्युनल तो रही ही नहीं, दे वर सेकुलर, इसमें दो राय नहीं, इसलिए लोग उनके साथ आए। राहुल गांधी को मजबूरन, चूँकि देखिए यंग था, छोटा था, उम्र कम थी, लोगों ने घेरा, कभी कभी मिसगाइड भी हो जाता है। थोड़ा जैसे कि थोड़ा पिछले इलेक्शन में इन्होंने भी सॉफ्ट हिंदुत्व फॉलो करना चाहा, उस वक्त भी मैंने कहा कि भाई अगर हिंदुत्व ही को वोट देना है तो सॉफ्ट को क्यों देगा, वो हार्ड हिंदुत्व को देगा। तो इसलिए आप अपनी आइडियोलॉजी पर रहेंगे। अच्छा, दूसरी चीज, हर आदमी सड़क पर नहीं आ सकता, हर आदमी की हिम्मत नहीं होती, उसे एक लीडर की जरूरत होती है जो अपनी बात कहे, उसके बाद जो उस सोच के लोग हैं वो आ जाते हैं सड़कों पे।
वही अब हो रहा है। राहुल गांधी ने जब स्टार्ट करी है ये, इसे ना तो उन्होंने कांग्रेस की रैली, उसका पदयात्रा का नाम दिया है, ना उन्होंने अपना झंडा यूज़ किया है, ना पार्टी से कोई इसका मतलब है। उन्होंने मुल्क के लिए, मुल्क की अच्छाई के लिए भारत जोड़ो का मतलब क्या है? यहाँ के लोगों को जोड़ो, यहाँ के इंसानों को जोड़ो, आपस में मोहब्बत प्यार हो तभी मुल्क सरवाइव कर सकता है। यूनिटी इन डाइवर्सिटी। लेकिन चौदह के बाद जिस तरह से हो रहा है पोलराइजेशन, एक खास कम्युनिटी को टारगेट किया, उस खास कम्युनिटी को सभी जानते हैं 2014 से 19 तक जिस तरह से हुआ, उसमें देखिए कहीं ना कहीं गलती रही। कांग्रेस हो, समाजवादी हो या बीएसपी हो, जो सो कॉल्ड अपने सेकुलर कहते हैं, वो भी लोग नहीं बोल पाए, वो भी सड़क पे नहीं आ पाए, या तो उनमें डर था या कोई और जो भी वजह रही हो। लेकिन अब जब राहुल गांधी आए हैं सड़क पर, समझ में लोगों की आ गया कि मुल्क इस तरह नहीं चलेगा। कब तक पोलराइजेशन करेंगे आप, कब तक लोगों को भिड़ाएँगे, कब तक हिंदू मुस्लिम करेंगे, कब तक पाकिस्तान इंडिया करेंगे? हमें रोटी रोजी चाहिए, और वो रोटी रोजी या जिसे डेवलपमेंट कहते हैं, वो प्यार से मोहब्बत से यूनाइट हो ही के हो सकता है। वो हेट्रेड क्रिएट करके कन्फ्लिक्ट आपस में हो, उससे मुल्क तरक्की नहीं करता। वक्ती तौर से आपको फायदा हो सकता है, जो हुआ है कि सेकंड टाइम गवर्नमेंट आ गई, लेकिन कुछ लोग इसमें बेंट अपॉन है। अभी देखिए गुजरात में क्या कहा, ये कितने बड़े ऊँचे ओहदे पर बैठा हुआ होम मिनिस्टर कहता है कि हमने 2002 में वो सबक सिखाया कि गुंडे अब सर ऊपर नहीं कर सकते। इसका मतलब आपने सीधा टारगेट किया, जो लोग मरे हैं, जो सफरर्स हैं, उन्हें आप गुंडे क्रिमिनल, आप उसकी जरूरत कहाँ है अब? वहाँ तो मुसलमान की हिम्मत भी नहीं, बोल भी नहीं पा रहा, वो तो चुपचाप है, वो ठीक है अपनी चॉइस करेगा। नॉट ओनली दिस, काफी लोग दहशत की वजह से बीजेपी के भी साथ है, वहाँ अच्छा खासा मुस्लिम हुआ, लेकिन अच्छा वहाँ कोई इशू ही नहीं हिंदू मुसलमान का, आपने तो इन्वोक कर दिया, आपने वहाँ शुरुआत कर दी, ये 2002 को याद दिला दिया लोगों को। ये क्या है सब, कहाँ ले जाएँगे आप मुल्क को? भाई आप तो होम मिनिस्टर हैं या प्राइम मिनिस्टर हैं, पूरे मुल्क के हैं और हर कम्युनिटी के हैं। हम तो जैसे मैं आपके शो में भी कहा कि मुसलमानों को भी ये चाहिए कि वो किसी खास पार्टी को सपोर्ट या अपोज की ज्यादा उसमें लीडिंग रोल ना अदा करें, जो हालात हो उसके मुताबिक वोट दें। हम नहीं कहें हम क्यों जंग करें बीजेपी से, हम क्यों आरएसएस से जंग करें, वो करें जिन्हें पीएम सीएम बनना। हाँ, हम अच्छे लोगों को सपोर्ट करें, वो अच्छे लोग आप पहचान सकते हैं, हम भी पहचानते हैं। तो राहुल गांधी जिस तरह से मैं आपसे बताऊँ, मैं रोजाना देखता हूँ, जिस तरह दाढ़ी बढ़ी हुई है एक मजनू की तरह, जान लगाए भाई, कोई मामूली बात है कि किस फैमिली बैकग्राउंड का, किस आराम की ज़िंदगी गुजारने वाला कहाँ से चला और मध्य प्रदेश तक more than 2000 kilometre he has already covered. ये छोटी बात नहीं। और ये कह रहा है कि मुझे थकन नहीं होती, जब लोगों का प्यार मैं देखता हूँ तो मेरी हिम्मत, मुझमें ऊर्जा आ जाती है। तो अच्छा, दूसरी तरफ हर तरह के लोग उससे जुड़ रहे हैं, कम्युनिस्ट भी जुड़ रहे हैं और दूसरी पार्टीज के लोग भी आ रहे हैं, इंटेलेक्चुअल्स भी आ रहे हैं, प्रोफेशनल्स भी आ रहे हैं, सब आ रहे हैं। तो ये वो सब लोग हैं जो फील तो करते थे लेकिन उनमें डर था, उनमें दहशत थी, वो सड़क पर आने की हिम्मत नहीं कर रहे थे। इन्होंने वो हिम्मत दी है, वो चीज रिवाइव होगी और लोगों को देखिए, हिंदुस्तान में मेजोरिटी जो मुसलमान नहीं बोल सकता, जब मुस्लिम पर जुर्म होता है उसके प्रोटेक्शन में हिंदू ही आते हैं, हिंदू ही सपोर्ट दे रहे हैं। ऐसा नहीं है कि हम एक तरफा ये कहते हैं कि फला कम्युनिटी पूरी बुरी, ऐसे मुस्लिम्स हम में भी बहुत बुरे हैं, लेकिन बाय एंड लार्ज कोई पाकिस्तान की तरफ नहीं देखता। ये जो एक झूठा इल्जाम, ये तो पाकिस्तान का आवाज देते हैं, ये तो झंडा खड़ा करते हैं, जिंदाबाद, ऐसा नहीं है। मैं बता दूं, कोई भी, हम जानते हैं, हमें तो बांग्लादेश जैसा या पाकिस्तान ये सबसे, या इवन आपका अफगानिस्तान अगर हम जाना चाहें वो नहीं लेगा, और क्यों चाहेंगे? तो हमारा मुल्क हिंदुस्तान है, हिंदुस्तान अच्छा होगा तो हम भी अच्छे होंगे। तो ये सोचना कि हम एक कम्युनिटी को इस तरह कॉर्नर कर दें, इतना बदनाम कर दें, और देखिए कामयाबी किस तरह से आपने पहली दफा किया है कि 15% की दहशत पचानवे, पचास, पचासी परसेंट में ऐसी बैठा दी कि वो उन्हें कह दिया कि आपकी जान खतरे में है, आपका माल खतरे में है। और ये तो साहब पहले तो ये था उनतीस तीस तक मेजोरिटी में हो जाएंगे। दुनिया की कौन सी मैथमेटिक्स है, कौन सा फार्मूला है कि आप कहें तीस में मुस्लिम मेजोरिटी हो जाएंगे?
जी। जी।
आज भी अखबार में आया है कि साहब अगर धर्मांतरण को नहीं रोका गया।
मैं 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 शमीम साहब इस पे आऊंगा, इस पे हम लोग कई कर भी चुके हैं एपिसोड, अगले 200 साल में भी वो वो प्रूवन चीज है।
जी जी
आ, मैं इसको थोड़ा भारत जोड़ो यात्रा पे ही आ, रोकना चाह रहा था।
हाँ।
तो, तो शमीम साहब, मैं एक चीज और जरा पूछ लूं, आ, किसान आंदोलन, क्योंकि हम, मैं जब से मैं बड़ा हुआ हूं मैंने दो तीन जो एजिटेशन देखे, एक मैंने इमरजेंसी देखी, और मेरी याद में मैंने आ, मुझे ठीक से याद है जो रेल का आंदोलन चलाया था जॉर्ज साहब ने, लेकिन किसान आंदोलन जैसा आंदोलन जिसने पूरे देश को एक साथ एकजुट किया था और उसमें नेता पीछे हो गए थे, जनता आगे, किसान आगे हो गए थे और किसान के पीछे पीछे नेता चल रहे थे, क्या उसमें और राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा में भी आप रिलेशनशिप देख रहे हैं कि राहुल गांधी को यह हिम्मत आई कि भाई नहीं, अगर जनता के सवालों के साथ आप जुड़ रहे हैं तो वो खुद ब खुद लोग आपको ताकत देते हैं। तो क्या वो भी एक टर्निंग पॉइंट था हिंदुस्तान के इस कहीं ना कहीं भारत जोड़ो यात्रा करने में?
जी।
एग्जैक्टली, देखिए किसानों का इतना बड़ा आंदोलन जिसमें 700 साढ़े सात सौ लोगों की जान भी गई और जिसे किसी पॉलिटिकल पार्टी की कोई ना उन्होंने सपोर्ट मांगी ना उन्हें उनके हाथ में वो आए और इंडिपेंडेंटली तो उस वक्त भी यही हुआ कि किसान irrespective of his caste religion जो भी था, क्योंकि they are suffering the most सबसे ज़्यादा तकलीफ़ में इस वक्त किसान ही है, मैं आपको बता, लेबर है, मजदूर है या किसान है तो वो सब एक साथ आए और उससे लोगों की नो डाउट हिम्मत बढ़ी और उन्होंने वो कर दिखाया जो हिंदुस्तान की हिस्ट्री में बहुत कम आया, कम हुआ। वही चीज़ अब राहुल गांधी की है। राहुल गांधी जब आए तो उनकी अब अंदाज़ा होता है कि उनकी सोच के लोग बहुत ज़्यादा है हिंदुस्तान में। वो सिर्फ़ पब्लिकली नहीं आ पा रहे थे, वो जो कहा कि भय दूर कर रहे हैं सर्टेन इन्होंने लोगों के दिल से डर को, दहशत को दूर करने की कोशिश की है और वो हो रही है। उसी की वजह से लोग उनके साथ आ रहे हैं, जुड़ रहे हैं। उसमें औरतें भी हैं, मर्द भी हैं, काले भी हैं, गोरे भी हैं, हर तरह के लोग irrespective of any particular section तो मुझे लगता है कि ये खुद राहुल गांधी की जो यात्रा है, एक टर्निंग पॉइंट होगी हिंदुस्तान की पॉलिटिक्स में। हो सकता है इमीडिएट गेन कुछ ना हो, लेकिन 2000 जो 24 जो अब आ रहा है इलेक्शन 24 में, उसमें इसके असरात नज़र आएँगे और लोग अब धीरे धीरे करके आ भी रहे हैं और और आएँगे। इससे कांग्रेस की भी हिम्मत, एक कांग्रेस वर्कर्स बहुत से ऐसे थे कि भाई कुछ करने को तो है ही नहीं, कोई लीडरशिप है नहीं, हम क्या करें, कहा जाए। वो यूनाइट होंगे, उनकी भी हिम्मत बढ़ी है और लोग जो उसकी सोच के वो लोग अब इनके साथ आएँगे। और राहुल गांधी ने ये प्रूव कर दिया कि राहुल गांधी है ये ये उस नस्ल से, उस कौम से, उस फैमिली से जिन्होंने ज़िंदगी भर सेक्रीफाइस दी है। जवाहरलाल इतने बड़े आदमी थे, जेल में भी रहे। इंदिरा गांधी ने अपनी जान दे दी, इनके बाप ने अपनी जान दे दी। तो ये इन्होंने तो मुल्क के लिए सबसे ज़्यादा सेक्रीफाइस किया है। तो इनकी नीयत पे हम शक नहीं कर सकते। और इन्होंने भगवान के उस आशीर्वाद से किसी चीज़ की इन पर आराम की, हर चीज़ की कोई कमी नहीं थी। लेकिन उसके बावजूद इस माहौल में पला हुआ एक बच्चा ये इतना बड़ा स्टैंड ले, इतना बड़ा कदम उठाए कि उसने ये यात्रा शुरुआत की। और वो भी क्या? भारत जोड़ो। भारत जोड़ो का मतलब लोगों के दिलों को जोड़ो, लोगों को जुड़ो, तभी मुल्क जुड़ेगा, तभी मुल्क एक रहेगा। तो ये मुल्क के लिए भी, हर बिरादरी के लिए भी, हर कौम के लिए भी इसके बगैर मुल्क चलना आसान नहीं है। वक्ती तौर से आपको फ़ायदा हो जाता है। देखिए, जितने डिक्टेटर्स है बड़े बड़े बादशाह है, बहुत दिन नहीं चले, एक एंड आ जाता है। अभी तक तो बहुत चला है हिंदू मुस्लिम, लेकिन अब नहीं चलेगा आगे। क्योंकि जब आदमी पावर के नशे में आ जाता है, वो फिर इरेस्पेक्टिव ऑफ़ हिंदू मुस्लिम, अब इन्होंने टारगेट करना अपने लोगों को, जो अब तो ये हो रहा है जो भी खिलाफ बोलेगा उसे हम क्रश कर देंगे, उसे हम खत्म कर देंगे, ये हो रहा है। चाहे कोई किसी भी, मैं मुस्लिम्स की, मुस्लिम्स का तो हो लिया जो होना था, वो तो एक माइनॉरिटी है, मजबूर है, बेसहारा अपने को फील कर रहे हैं, लेकिन जो इनसे बेहतर हैं, हिंदू कम्युनिटी में अच्छी सोच के लोग हैं, जब उन्हें अटैक किया जा रहा तो लोग खड़े हो रहे हैं, बोल भी रहे हैं। और आप देखिए चौबीस में बिल्कुल राहुल गांधी ही इस मुल्क को चलाएँगे, राहुल गांधी के साथ सब लोग आएँगे और ये अपोजिशन यूनिटी के लिए भी एक बहुत बड़ा एक कैटलिसिस का काम करेगा, कैटलिस्ट का काम करेगा। तो मैं समझता हूँ राहुल गांधी ने जो किया है ये अपने लिए नहीं बल्कि इस कौम के और इस मुल्क की तरक्की के लिए, बेहतरी के लिए, अच्छे फ्यूचर के लिए वो किया है। डेवलपमेंट कभी भी अगर पीस नहीं मुल्क के अंदर, डेवलपमेंट नहीं हो सकता। हम जो कहते हैं डेवलपमेंट, डेवलपमेंट आप कैसे करेंगे? चाइना से हजारों कंपनी निकली है, हम ख्वाब देख रहे थे इंडिया में आएँगी, कितनी आई हैं? वो चली गई इंडोनेशिया, वो चली गई मलेशिया, वो चली गई दूसरी जगहों पर, यहाँ कितनी आई हैं? सबके पास रिकॉर्ड है। तो वो क्यों? उन्हें डर है, उन्हें यही डर है कि जहाँ पीस ना हो, जहाँ स्टेबिलिटी ना हो, कैसे हम वो सर्वाइव करेंगे। तो इसलिए हमें सोचना है और मुझे उम्मीद है कि राहुल गांधी की ये यात्रा जो है ये मुल्क की पॉलिटिक्स में एक बहुत बड़ा टर्निंग पॉइंट होगा। Thank you sir.
जी।
मुझे ये कहना है, आप एक चीज देखिए कि चौदह से आठ साल हो गया और आपने हमेशा पंडितों का मामला उठाया, क्या कुछ पंडित को वहाँ रिहेबिटेट कर पाए? पंडित वहाँ से अब भाग रहे हैं इनके जमाने में। और मैं आपसे बता दूँ, मैं कश्मीर में रहा हूँ एज ए प्रोफेसर, जिस वक्त ये शुरुआत हुई थी, ये अगेंस्ट पंडित नहीं था। अगर आप हिस्ट्री देख लीजिए, पूरा पढ़ लीजिए, वहाँ मुसलमानों में और पंडितों में उतनी ही मोहब्बत थी जितने सगे तायाजात चचेजात भाइयों में होती है। ये हेट्रेड तो क्रिएट कराई गई। उस वक्त जो लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब थे, उन्होंने खाली कराया पूरा एरिया। उनसे कहा कि तुम्हें नौकरी भी देंगे, घर भी देंगे, तुम प्लेन में जाओ, क्योंकि अगर हम यहाँ कुछ एक्शन करेंगे कहीं ऐसा ना हो रिपरकशन आपके ऊपर हो। वो लोग आ गए, आज उन्हें कितने दिन हो गए? 90, ये समझिए कि 98 से 24 साल हो गया, जो बच्चा पैदा हुआ था जवान हो गया, कितने लोगों का आप वापस ले गए? ठीक है, कांग्रेस नहीं ले पाई, आप कितनों को ले गए? और आपके जमाने में कैन यू इमेजिन, आपके एक बहुत बड़े मंत्री जाते हैं वहाँ, सबसे मुलाकात करते हैं इलेक्शन के बारे में क्या होगा। पंडितों का बहुत बड़ा डेलीगेशन था जो अपनी दुख उनसे डिस्कस करने के लिए टाइम मांग रहा था, उनसे बगैर मिले आप आ गए, ये तो आपकी मोहब्बत है उनसे। तो हम पंडितों के मामला को पॉलिटिकल ना बनाए, उनकी तकलीफ को हम पहचाने। वो लोग उस आदी हैं, उस एनवायरनमेंट के, उस माहौल के, पहाड़ी एरिया के, वो यहाँ सर्वाइव करना उनके लिए बहुत बड़ी मुसीबत है। तो आप ये बताएँ कि अब तक आठ साल में तो आपकी हुकूमत है, यहाँ भी और वहां भी एक तरह से, तो आपने कितने पंडितों को वापस ले जा करके बसाया आपके टाइम में? तो और जो वहां रह रहे थे पीसफुल, वो भी वापस आए। और मैं बताऊं, वहां इस हद तक था जब पंडित कुछ आ गए, ये किससे टीवी पे भी आए हैं और आपका मीडिया में भी आए हैं, कुछ मुसलमानों ने जब वो चले गए उनकी फसलें काटी, उनके मवेशियों को रखा और फसल काट करके उस अनाज को बेच करके वो पैसा उनके पास भिजवाया, उनके मवेशियों को बेचा। क्योंकि ये हेटेड नो डाउट कुछ मिलिटेंट्स थे जो कर रहे थे इस तरह से, लेकिन उन मिलिटेंट्स ने भी अगर सौ मुस्लिम मारे हैं तो पांच पंडित मारे हैं। वो गलत है, हम उसे कंडेम करते हैं, हम उसे इक्वेट नहीं कर सकते, क्योंकि जो लोग मेजोरिटी में, ये उनका धर्म होना चाहिए कि माइनॉरिटी के लोगों को बचाएं, उन्हें हर तरह की मदद दें। मैं उस वक्त था, मैंने कहा वहां मुस्लिम्स को, जो मेरे टीचर थे, कुछ लोग थे, मेरा सेक्शन ऑफिसर पंडित था, मैं कहा देखिए मैं आया हूँ प्लेन से, प्लेन में we are suffering, we know what is communalism. तो दो ही तरीके हैं, एक तो ये कहे कि भाई वहां हमारे साथ जाए थी, यहाँ उसका बदला लो। दूसरा ये है कि चूंकि हमें पता है कितनी बुरी चीज है कम्युनल कम्युनलिज्म, तो लिहाजा इस बुराई को आप यहाँ एंटर ना होने दो, और आपका ये मजहब होना चाहिए कि आप पंडितों को पूरा प्रोटेक्शन, प्यार, मोहब्बत और उन्हें कोई ईजा ना आए। लेकिन जैसे हर समाज में क्या हिंदू हिंदू को नहीं मार रहे हैं, मुसलमान मुसलमान को नहीं मार रहे, तो वो गलत हुआ जो हुआ, उसे हम कंडोन नहीं कर सकते।
ठीक है।
लेकिन आपका जो रोल रहा, आपका सिर्फ पॉलिटिकल रहा, आपने किसी ब्राह्मण के लिए क्या करा, पंडित के लिए उसके लिए क्या किया जो कश्मीर से आया, कुछ नहीं किया।
ठीक बात।
They are suffering, they are suffered and still suffering.